तो कैसे हो दोस्तों? अब मैं आपके सामने फिर से JEE MAINS के 27th के जैन के सेकंड पेपर के एनालिसिस के साथ आपके साथ हूँ। पेपर वन के एनालिसिस हमने बढ़िया से देखा, बहुत अच्छे तरीके से कैसे एनटीए ने बैलेंस किया है पेपर को। इसलिए जो बच्चे आगे के दिनों में एग्जाम में अपेयर होने वाले हैं उनके लिए बेस्ट ऑफ लक, और बहुत ही आराम से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए क्योंकि आपकी एक्यूरेसी आपके रिजल्ट और रैंक को सुधार सकती है। ठीक है, अब अगर पेपर टू की बात करें तो फिर से पेपर टू में केमिस्ट्री को मॉडरेट रखा गया, ठीक है ना। इस बार उन्होंने जो सेक्शंस को ज़्यादातर ध्यान रखा वो था chemical kinetics, alcohol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid, thermochemistry और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मुख्य रूप से। साथ साथ इस बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का भी जलवा दिखने को मिला। मतलब इस बार इस पेपर में केमिस्ट्री में कुछ पार्ट जो है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से बहुत ज़्यादा मैच कर रहे हैं। मतलब अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में स्पेशली पिछले दो सालों के क्वेश्चंस को आपने अच्छे से अटेम्प्ट कर रखा है तो केमिस्ट्री आपको बहुत ही ज़्यादा हल्का लगेगा। ठीक है, उस जगह डिफिकल्टीज का भी इनपुट मिला, बट ओवरऑल जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनका ओवरऑल फीडबैक या मॉडरेट और मॉडरेट से नीचे का माना जाए। फिजिक्स में बात करें, या फिजिक्स का सवाल शिफ्ट वन के मुकाबले थोड़ा सा अच्छा था और इसमें पेपर पूरी तरह से इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बैलेंस वे में दिखे। ठीक है, इसमें electricity, modern physics, optics, mechanics और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का अच्छा मिला जुला असर देखने को मिला। और कुछ कैलकुलेशन थे दो तीन चार सवालों में जिसमें कैलकुलेशन थोड़ा हेल्दी हो रहा था, बट आप उसे अवॉइड कर भी सकते थे और कुछ ट्रिकली भी उसे सॉल्व कर सकते थे। ठीक है, अगर मैथ के सेक्शन की बात करें तो मैथ इस बार भी मॉडरेट से थोड़ा ऊपर बोला जा सकता है। इसमें वेक्टर, स्टैटिस्टिक्स और स्ट्रेट लाइन फिर से बेसिक कैलकुलस के सवाल है, मैट्रिक्स के और कॉम्प्लेक्स नंबर के सवाल भरे पड़े थे। तीन चार सवाल जिसे आप कह सकते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से सीधे मैच कर रहे थे। मतलब आप इतना मान लें कि एनटीए की इस बार के पेपर प्लानिंग के तहत प्रीवियस दो ईयर के सवाल ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते जा रहे हैं। जैसा कि हमने आपको एग्जामिनेशन टिप्स में भी बताया, उसी तरह से यहाँ पर भी सीधा झलक रहा है कि एनटीए के मंशा क्या है। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो फर्स्ट डे के समरी से हम बताना चाहेंगे वो है केमिकल काइनेटिक्स केमिस्ट्री के लिए, chemical kinetics and overall total organic chemistry, क्योंकि अकेले ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक बूस्टर की तरह यहाँ पर वर्क कर रहा है। उसके बाद थर्मोकेमिस्ट्री, इंटीजर टाइप सेक्शन में आपको थर्मोकेमिस्ट्री का एक अच्छा इनपुट देखने को मिलेगा। ठीक है, फिजिक्स में बात करें, इलेक्ट्रिसिटी दोनों ही शिफ्ट में अच्छे सवाल को रख रहा है। ठीक है, और मैकेनिक्स के बेसिक कॉन्सेप्चुअल सवाल जो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं वो बनने ही वाले हैं। इंटीजर सेक्शन में भी मैकेनिक्स के सवालों को डाला जा रहा है। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिए कि मैकेनिक्स में टू द पॉइंट सॉल्व करने का प्रयास करें। ठीक है, काइनेमेटिक्स के भी सवाल अच्छे थे इस बार। और मैथ्स में जो स्ट्रेट लाइन और कॉम्प्लेक्स नंबर और मैट्रिक्स एक मुख्य रूप से सामने आने वाले चैप्टर्स में से एक है, तो इन सबको थोड़ा सा लास्ट मिनट में अगर आप देखने में जाइए, लास्ट प्रीवियस एनटीए के क्वेश्चंस के केवल अप्रोच को क्लियर कीजिए और एग्जाम हॉल में इनमें अटेम्प्ट लीजिए। With best wishes, thank you so much, have a nice day.